हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो कई सारे विद्यार्थी बार बार कमेंट कर रहे थे कि सर कक्षा आठ हिंदी विषय की क्लासेस हमारे नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार शुरू कीजिए। तो आप सबकी रिक्वेस्ट को ध्यान में रखते हुए आज से हम कक्षा आठ हिंदी विषय, जिसका नाम है बसंत भाग तीन, उसके अभ्यास प्रश्नोत्तर की क्लास आपकी नई बुक 2024-25 के अनुसार शुरू कर रहे हैं। तो आज की इस क्लास में हम बसंत भाग तीन के अध्याय एक, जिसका नाम है lakh ki chudiyan, के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। इससे पहले हमारी विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के तहत भूगोल, इतिहास, वो सब क्लासेस चल रही हैं। उन सभी क्लासेस को आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया हुआ है कि बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था? बचपन में लेखक अपने मामा के गांव, चाव से का मतलब है बड़ी रुचि से, चाव का मतलब क्या है? रुचि, है ना। बड़ी रुचि से अपने मामा के गांव क्यों जाता था और बदलू काका को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहता था? और बदलू नाम का जो व्यक्ति था उसको बदलू मामा न कह के बदलू काका क्यों कहता था? यानी इसमें दो प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है कि बचपन में लेखक अपने मामा के गांव क्यों जाता था, और दूसरा प्रश्न है कि वो बदलू मामा न कह के बदलू नामक व्यक्ति को बदलू काका क्यों कहता था। तो देखें, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से इसलिए जाता था क्योंकि लेखक के मामा के गांव में lakh ki chudiyan बनाने वाला कारीगर बदलू रहता था। क्योंकि लेखक के जो मामा का गांव है वहां पर lakh ki chudiyan बनाने वाला एक व्यक्ति रहता था जिसका नाम था बदलू। लेखक को बदलू काका से अत्यधिक लगाव था, प्रेम था। वह लेखक को ढेर सारी लाख की रंग बिरंगी गोलियां देता था। कौन? बदलू नामक जो व्यक्ति था, जो कारीगर था, वो लेखक को रंग बिरंगी लाख की बनी हुई कई सारी गोलियां देता था खेलने के लिए। इसीलिए लेखक अपने मामा के गांव चाव से जाता था, है ना। अब इसमें दूसरा प्रश्न है कि वो बदलू को बदलू मामा न कह के बदलू काका क्यों कहता था? तो जो गांव के सभी लोग हैं वो बदलू को बदलू काका कहकर बुलाते थे। गांव के जितने भी लोग हैं वो उस बदलू नामक कारीगर को बदलू काका के नाम से पुकारते थे। इस कारण लेखक भी बदलू मामा न कहकर बदलू को क्या कहता था? बदलू काका कहता था। ठीक है, क्योंकि गांव के सभी लोग उसे बदलू काका कहते थे, इस वजह से लेखक भी उसे बदलू मामा न कह के क्या बुलाता था? बदलू काका कहकर बुलाता था। आगे बढ़े, प्रश्न संख्या दो, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपके सामने।
कि वस्तु विनिमय क्या है और विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है। वस्तु विनिमय क्या है और दूसरा प्रश्न है कि विनिमय विनिमय का मतलब क्या होता है? आदान प्रदान, क्रय विक्रय, खरीदना बेचना, इसकी प्रचलित पद्धति क्या है। तो सबसे पहले वस्तु विनिमय का मतलब क्या है? तो वस्तु विनिमय का मतलब है कि लेन देन के लिए रुपए पैसों के स्थान पर एक वस्तु का दूसरी वस्तु से क्या करना, क्रय विक्रय करना। यानी दो व्यक्ति है, समझ लीजिए ये आपका ए व्यक्ति है और ये आपका बी व्यक्ति है, है ना। अब देखो, समझ लीजिए ए को कुछ वस्तु चाहिए बी से, तो ए को क्या करेगा, ए है वो बी को एक वस्तु देगा, उसके बदले में बी भी ए को क्या देगा, बी भी उसको बदले में एक वस्तु देगा। तो वस्तु के बदले वस्तु देना, न कि रुपए पैसे देना। तो जब वस्तुओं की अदला बदली होती है, क्रय विक्रय, खरीदना और बेचना होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे कहते हैं वस्तु विनिमय। जिस तरह से जो बदलू था, जिस तरह से इस अध्याय के अंदर जो बदलू काका था वो लाख की चूड़ियों के स्थान पर अनाज व कपड़े लिया करता था। जो बदलू काका है वो lakh ki chudiyan के बदले पैसे रुपए न लेके क्या लेता था, अनाज या कपड़े लेता था। वस्तु विनिमय की पद्धति ये गांवों के अंदर आज भी प्रचलित है। यहाँ लोग अन्न के बदले अन्य किसी भी खाने पीने की चीज और कपड़े से क्या करते हैं, वस्तु से आदान प्रदान कर लेते हैं। इस समय इस पद्धति का स्थान यानी विनिमय की जो वर्तमान पद्धति है उसका स्थान किसने ले लिया है, रुपए पैसों ने ले लिया है। धीरे धीरे वस्तु विनिमय प्रणाली खत्म हो रही है और अब हम वस्तुओं को बेचने अथवा खरीदने के लिए किसका उपयोग करते हैं, रुपए पैसों का, यानी एक प्रकार की मुद्रा का उपयोग करते हैं। ठीक है, आगे बढ़े। प्रश्न संख्या तीन, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए हैं? इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा, व्यथा मतलब दुख की ओर संकेत किया है कि जो आज का ये मशीनी युग है, जो मशीनों का जमाना है, इसने बहुत सारे हाथ काट दिए हैं। तो इस पंक्ति के माध्यम से जो लेखक हैं वो किस दुख अथवा व्यथा की ओर संकेत कर रहा है? तो लेखक ने उन कारीगरों की तरफ संकेत किया है जो हाथ से बनी वस्तुओं से अपना जीवन यापन किया करते हैं। लेखक ने इस पंक्ति के माध्यम से उन कारीगरों की ओर संकेत किया है जो हाथ से बनी हुई वस्तुओं से अपने जीवन का गुजारा किया करते थे। आज के मशीनी युग ने उन कारीगरों के हाथ काट कर मानो उनकी रोटी ही क्या कर ली है, छीन ली है। यानी आज उन मजदूरों अथवा कारीगरों का जो जगह है वो किसने ले ली है, वो मशीनों ने ले ली है। कारीगरों का रोजगार इन पैतृक काम धंधों से ही चलता था। ज्यादातर गांव के अंदर रहने वाले जो लोग थे वो अपने जो पैतृक धंधे हैं, जो पुराने समय से ही उनके माता पिता दादा परदादा करते आ रहे थे, उसी काम को वो भी कर रहे थे। इसके अलावा उन्होंने कभी कुछ नया सीखा ही नहीं था।
वे पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी इस कला को क्या चल रहे थे, अपनी इस कला को बढ़ाते हुए चले आ रहे हैं और साथ में रोजी रोटी भी वो चला रहे हैं। परंतु इस मशीनी युग ने जहां उनकी रोजी रोटी पर वार किया है, वही दूसरी ओर इन बेशकीमती कलाओं का अंत भी कर दिया। यानी आज की इन मशीनों ने उनकी रोजी रोटी तो छीन ही ली है, साथ ही साथ उनके हाथों की जो कलाकारी थी, जो बेशकीमती यानी अमूल्य कला थी हाथों की, वो भी छीन ली है। ऐसी अनगिनत कलाएं जो लुप्त अवस्था में है और इनको करने वाले कारीगर इस युग के अंधकार में क्या हो रहे हैं, इस युग के अंधकार में खो रहे हैं। यही वो व्यथा है, दुख है जो लेखक क्या करना चाहता है, लेखक व्यक्त करना चाहता है। ऐसे कारीगर कला होने पर भी बेकार हो गए और उनकी रोजी रोटी भी क्या हो गई, खत्म हो गई है। किसकी वजह से? मशीनों की वजह से। इस वजह से लेखक ने यह कथन कहा है। आगे चौथा प्रश्न, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी, कौन सा दुख था जो लेखक से छिपी न रह सकी? बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो वो लेखक से छिपा नहीं सका? तो बदलू lakh ki chudiyan बेचा करता था, परंतु जैसे जैसे कांच की चूड़ियों का प्रचलन बढ़ता गया तो उसका व्यवसाय व्यापार भी क्या होने लगा, ठप पड़ने लगा। अपने व्यवसाय की यह दुर्दशा देखकर बबलू को मन ही मन कसोड़ती थी। बदलू के मन में इस बात की व्यथा थी, इस बात का दुख था कि मशीनी युग के प्रभाव स्वरूप उस जैसे अनेकों कारीगरों को बेरोजगारी और उपेक्षा का शिकार होना पड़ा है। अब लोग कारीगरी की कदर न करके दिखावटी चमक पर अधिक ध्यान देते हैं और यह व्यथा लेखक से छिपी न रह सकी, क्योंकि अब जो लोग lakh ki chudiyan पहनने की बजाय किसकी चूड़ियां पहनते हैं, कांच की रंग बिरंगी चूड़ियां पहनते हैं। इससे हुआ क्या कि जो पुराने समय में कारीगर हाथ से lakh ki chudiyan बनाते थे वो बेरोजगार हो गए, है ना, क्योंकि लोग अब वो चीजें पसंद ही नहीं कर रहे। तो इस वजह से बदलू के लिए अपने जीवन यापन को गुजारा करना वो भी क्या हो गया, मुश्किल हो गया। और ये बात वो लेखक से छिपी नहीं रह सकी, इस बात को वो लेखक से छिपा नहीं पाया। पांचवा, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया? मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या परिवर्तन आया, क्या बदलाव आया? तो मशीनी युग से बदलू के जीवन में यह परिवर्तन आया कि बदलू का जो व्यापार था, जो व्यवसाय था, वो क्या हो गया, धीरे धीरे बंद हो गया। वह क्या हो गया, बेरोजगार हो गया। काम न करने से उसका शरीर भी क्या हो गया, ढल गया। उसके हाथे माथों पर नसें उभर आई, उसके हाथों और माथे पर नसें उभर आई और वह धीरे धीरे बीमार भी रहने लगा। ये सारे प्रभाव बदलू के अंदर देखने को मिले। आगे कहानी से आगे वाले प्रश्नों। पहला प्रश्न है, आपने मेले बाजार आदि में हाथ से बनी चीजों को बिकते हुए देखा होगा। आपके मन में किस चीज को बनाने की कला सीखने की इच्छा हुई और आपने कोई कारीगरी सीखने का प्रयास किया हो तो उसके विषय में भी लिखिए।
तो मैं जब मेले या बाजार में जाता हूँ तो विशेषकर मिट्टी के खिलौने बिकते हैं और उन्हें मैंने वहां पर बनते हुए देखा है। किसको? मिट्टी के खिलौनों को बिकते हुए भी देखा है और बनते हुए भी। उनकी सुंदरता को देखते हुए मुझे भी खिलौने बनाने की कला सीखने की क्या हुई, इच्छा हुई है और मैं भी चाहूंगा कि मैं भी भविष्य में किसी ऐसी कला को जरूर सीखूं। ठीक। दूसरा, लाख की वस्तुओं का निर्माण भारत के किन किन राज्यों में होता है? लाख के चूड़ियों के अतिरिक्त क्या क्या चीजें बनती है, ज्ञात कीजिए। तो lakh ki chudiyan हैं, उनका जो काम है मुख्य रूप से कहां पर होता है? राजस्थान में। वहां पर का जो काम है, यानी राजस्थान का जो काम है, वो पूरी दुनिया में lakh ki chudiyan बनाने का काम मशहूर है। लाख से चूड़ियों के अतिरिक्त गोलियां, मूर्तियां और अन्य सजावटी सामान भी बनता है। ठीक है। आगे अनुमान और कल्पना आधारित प्रश्न। पहला प्रश्न, घर में मेहमान के आने पर आप उसका अतिथि सत्कार कैसे करेंगे? तो आप अपने अनुसार लिख सकते हैं। मैंने जनरली एक उत्तर लिखा है कि घर में मेहमान के आने पर हम सबसे पहले उसका क्या करेंगे, अभिवादन करेंगे, नमस्ते, नमस्कार, राम राम, जो भी प्रणाम है करेंगे। उसके बाद उसे अपने घर में उचित स्थान पर बैठाकर उसके लिए पानी चाय का प्रबंध करेंगे और उसे हर प्रकार का अतिथि सत्कार प्रदान करेंगे। उसे खाने पाने की सुविधा है वो भी देंगे, उनसे पूछेंगे और दूसरा जो भी हाल चाल है वो पूछेंगे। ठीक है, आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं। दूसरा, आपको छुट्टियों में किसके घर जाना सबसे अच्छा लगता है और वहां की जो दिनचर्या है वो अलग कैसे होती है, लिखिए। तो आप अपनी मर्जी से इसका उत्तर लिख सकते हैं कि भाई आपको छुट्टियों में कहाँ जाना पसंद आता है और वहाँ की जो दिनचर्या है, लोग वहाँ पर कैसे जीते हैं, वो आपको लिखना है। जनरली मैंने उत्तर लिखा है कि छुट्टियों में मुझे अपने मामा के घर जाना सबसे अच्छा लगता है, है ना। अब वहाँ की दिनचर्या क्या है, तो मामा के घर पहुंचते ही मैं उनकी स्नेहल दुनिया में डूब जाता हूँ। देर रात तक मामा मामी से बतियाना यानी बातें करना, सुबह जल्दी उठकर उठकर उनके बच्चों के साथ बागों में घूमने जाना, पेड़ पौधों को निहारना, प्रातःकालीन वातावरण का आनंद लेना, आम तोड़कर खाना खिलाना, कुछ समय तक खेलना, फिर घर आकर आपस में बातें करते हुए नहाना धोना, जलपान करना, आवश्यकता आधार पर पास के बाजार से सामान लाना, खाना खाना आदि दोपहर पूर्व की दैनिक क्रियाएं रहती है ना। फिर इसके बाद क्या करते, दोपहर में गर्मी के कारण घर में ही रहकर लुड्डू, शतरंज, ताश, चौपड़ आदि खेलना, गप्पे मारना, लस्सी, शरबत आदि पीना। फिर शाम समय, शाम के समय खेतों की ओर जाना, खरबूजा, तरबूजा, ककड़ी आदि तोड़कर खाना, बैलों, गाय, भैंसों को नदी के पास ले जाना, उन्हें पानी पिलाना, नहलाना, शाम होते होते घर आ जाना आदि दिनचर्या में ये शामिल रहता। इस प्रकार जो वहाँ की दिनचर्या है वो पूरी तरह से क्या हो जाती है, वहाँ की जो दिनचर्या है वो मेरी दिनचर्या से पूरी तरह अलग हो जाती है। ठीक है, तो आप भी अपने अनुसार कुछ भी इसका उत्तर लिख सकते हैं कि आप छुट्टियों में कहाँ जाते हैं और वहाँ की दिनचर्या क्या होती है।
तीसरा प्रश्न है कि मशीनी युग में, मशीनी युग में अनेक परिवर्तन आए, दिन होते रहते हैं। मशीनी युग में आए दिन यानी हर कुछ दिनों के बाद नया नया चीज हमें देखने को मिलती है। आप अपने आसपास से इस प्रकार के किसी परिवर्तन का उदाहरण चुनिए और उसके बारे में फिर लिखिए। तो देखें, आज के इस मशीनी युग में हर छोटा बड़ा काम मशीनों के माध्यम से होने लगा है। इसीलिए इस युग में आए दिन अनेक क्षेत्रों में क्या होते रहते हैं, परिवर्तन होते रहते हैं। जीवन से जुड़ा ऐसा कोई भी क्षेत्र शेष नहीं रहा जहां परिवर्तन नहीं देखा जा सकता, चाहे वो यातायात का क्षेत्र हो, चाहे वो संचार का हो, चाहे स्वास्थ्य का हो, कृषि का हो, शिक्षा का हो, इन सभी क्षेत्रों में मशीनी युग के कारण परिवर्तन देखने को मिला है और सभी में बढ़ते हुए परिवर्तन का प्रभाव भी स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। ठीक, उदाहरण की बात करूं मैं, जैसे हम उदाहरण ले कृषि क्षेत्र का, तो वहां पहले किसान अपने हाथ और बैलों की सहायता से कृषि कार्य किया करते थे। आज वही कृषि मशीनों की सहायता से की जाने लगी है, जिसमें कृषि की जुताई होगी, बुवाई होगी, निराई, सिंचाई, कटाई, ये सब कार्य मशीनों के द्वारा दिनों का काम कुछ ही घंटों में पूरा कर लिया जाता है। इसका सुपरिणाम ये रहा कि उत्पादन में वृद्धि हो रही है और कुपरिणाम ये रहा कि किसान बेकार और मजदूर बेरोजगार हो गए हैं। वे अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए शहरों की ओर जाने लगे हैं, जिसकी वजह से बेरोजगारी और बढ़ रही है। तो ये इसके नुकसान भी हैं। आगे बढ़े, चौथा प्रश्न, बाजार में बिकने वाले, बाजार में बिकने वाले सामानों की डिजाइनों में हमेशा परिवर्तन होता रहता है। आप इन परिवर्तनों को किस प्रकार देखते हैं, आपस में चर्चा कीजिए कि बाजार के अंदर जो अलग-अलग सामान मिलता है, चीजें मिलते हैं, उनमें समय-समय पर क्या होता है, परिवर्तन होता रहता है। तो आप इन परिवर्तनों को कैसे देखते हैं, चर्चा कीजिए। तो बाजार में बिकने वाले सामानों की डिजाइनों में हमेशा क्या होता रहता है, परिवर्तन होता रहता है, है ना। इन डिजाइनों में होने वाले परिवर्तनों को हम समाज की बदलती मनोदशा, रुचि और फैशन में आ रहे परिवर्तन के रूप में देखते हैं कि जैसे जैसे दुनिया बदल रही है, लोगों की सोच बदल रही है, लोगों की मनोदशा बदल रही है, फैशन बदल रहा है, वैसे वैसे हमें सामानों की डिजाइनों में भी परिवर्तन देखने को मिल रहा है। आगे पांचवा, हमारे खान पान, रहन सहन और कपड़ों में भी बदलाव आ रहा है। इस बदलाव के पक्ष विपक्ष में बातचीत कीजिए और बातचीत के आधार पर आप लेख तैयार कीजिए। तो देखो, ये सच है कि बढ़ते पाश्चात्य सभ्यता के प्रभाव के कारण हमारे खान पान, हमारे रहन सहन और कपड़ों में भी तेजी से बदलाव आ रहा है। इस बदलाव को जहां पुरानी पीढ़ी देर से स्वीकार करती है, तो वही जो नई पीढ़ी है वो तुरंत स्वीकार कर लेती है, क्योंकि पुरानी पीढ़ी के पहले ऐसा देखने के कारण उसका विरोध करना स्वाभाविक होता था। फिर वह जमाने को देखकर धीरे धीरे अपने में बदलाव ला लेती है। इस प्रकार पक्ष विपक्ष में चर्चा करके अपने विचारों के अनुसार आप अपना खुद का भी लेख तैयार कर सकते हैं कि भाई ये जो बदलाव आ रहा है ये सही है कि गलत है, इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, ये किस तरह हमारे लिए हमारी पुरानी पीढ़ी और हमारे लिए उपयोगी है, कैसे हमारी परंपराएं नष्ट हो रही है, इन सभी चीज़ों को आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं। आगे बात करें भाषा की बात। बदलू को किसी बात से चिढ़ थी तो कांच की चूड़ियों से, और बदलू स्वयं कहता है जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है लाख में कहाँ संभव है। ये पंक्तियां बदलू के दो प्रकार की मनोदशाओं को सामने लाती है। दूसरी पंक्ति में उसके मन की पीड़ा है, उसमें व्यंग्य भी है। हारे हुए मन से या दुखी मन से अथवा व्यंग्य में बोले गए वाक्यों के अर्थ सामान्य नहीं होते। कुछ व्यंग्य वाक्यों को आप ध्यानपूर्वक समझकर एकत्रित कीजिए और उनके भीतरी अर्थ की व्याख्या भी करके लिखिए। आपको इस अध्याय से कुछ और व्यंग्य वाले वाक्य लिखने हैं और उस व्यंग्य के अंदर क्या अर्थ छिपा हुआ है वो भी आपको बताना है। देखो, जैसे पहला उदाहरण है कि दिन प्रतिदिन खाद्य पदार्थों की बढ़ती कीमतों से घर का बजट क्या हो जाता है, गड़बड़ हो जाता है। इसमें अर्थ क्या है? इस वाक्य में खाद्य पदार्थों की बढ़ती हुई कीमतों पर क्या किया गया है, व्यंग्य किया गया है। खाद्य पदार्थों की बढ़ती हुई कीमतों का प्रभाव घर के बजट पर भी पड़ता है। दूसरा उदाहरण है, शहरी ठहरे न, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इसके चौगुने आम एक बखत में खा जाता था। इसमें क्या व्यंग्य है? तो इस वाक्य में शहर वालों पर व्यंग्य किया गया है कि जो काम गांव के लोग कर सकते हैं वो शहर वाले नहीं कर सकते हैं। ठीक। दूसरा, बदलू कहानी की दृष्टि से पात्र है और भाषा की बात व्याकरण की दृष्टि से क्या है, एक संज्ञा शब्द है। पाठ से तीनों प्रकार की संज्ञा चुनकर लिखिए। तो देखो, पाठ के अंदर जो संज्ञा शब्द आए हैं, सबसे पहले बात करते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा की, जिसमें बदलू, नीम, जनार्दन, रज्जो, लाख, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। और जब किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम की बात होती है तो वहां पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है। फिर जातिवाचक, जब किसी शब्द से किसी जाति अथवा विशेष समूह का बोध हो, है ना, वहां पर कौन सी संज्ञा होती है, जातिवाचक। जैसे मामा, गांव, आदमी, बच्चे, गोलियां, मकान, वृक्ष, चौखट, सलाख, चूड़िया, मचिया, हुक्का, अनाज, घरवाली, मर्द, पगड़ी, गाय, आम, स्कूल, दूध, लड़की, मशीन, लला, पेड़, जमींदार, शहर आदि। ये सब किसके उदाहरण है, जातिवाचक संज्ञा के। फिर भाववाचक, जिन शब्दों से किसी वस्तु के गुण, दोष अथवा भाव का पता चलता है उसे क्या कहते हैं, भाववाचक संज्ञा। जैसे पढ़ाई, मौज, रुचि, शांति, सुंदरता, प्रसन्नता, जीत, महत्व, व्यक्तित्व आदि। ये सब कौन से शब्द है, भाववाचक संज्ञा शब्द है। तीसरा, गांव की बोली में कई शब्दों के उच्चारण बदल जाते हैं। कहानी में बदलू वक्त, समय को क्या कहता है, बकत, उम्र को क्या कहता है, वय, आयु को कहता है उम्र। इस तरह के अन्य शब्दों को खोजिए जिनके रूप में परिवर्तन हुआ है, अर्थ में नहीं।
तो देखो, जैसे मर्द तो मर्द का मूल रूप क्या होता है? मर्द। बकत बकत का मूल रूप क्या होता है? वक्त। अंजुली का मूल रूप क्या होता है? अंजलि। और उम्र का मूल रूप क्या है? उम्र। है ना? ये अध्याय के अंदर कुछ शब्द आए हैं। तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय एक, लाख की चूड़ियों के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको बहुत अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और ये मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। सभी प्रकार के नोट्स हेतु आप मेरे टेलीग्राम चैनल Govind Lectures को ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको सभी प्रकार के नोट्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिए जाएंगे। दूसरी बात, हमारे दो चैनल है, एक आपका Govind Lectures और दूसरा आपका गोविंद मैथ लेक्चर्स। इन दोनों चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सबको जय हिंद, जय भारत।